दोस्तो मैं हूँ रविदाज और आप सभी का स्वागत है डेईली अप्टो डेट में दोस्तो मैं आपके लिए आज बहुत बड़ी बात लेकर आगया हूँ दोस्तो आज से हम इस सिरीज में कंपनी लोग के CS एक्जिकुटिव के सारे के सारे तफावत, सारे के सारे चो difference between है distinguish between सारे के सारे चो कंपनी लोग में आते हैं वो हम करने चाह रहे हैं आज से ही मैं सिरीज चोहेज वो स्टार्ट करता हूँ और हर रोज एक या दो मुझे चितना टाइम में था है उसकी टाइम के तहब में हर रोज एक या दो कंपनी लोग के distinguish अपलोड करूँगा है दोस्तो सारे के सारे चोहे वो तफावत में ने cover कर लिए है सारे के सारे distinguish between जोहे वो cover हो जाएगे पर उसके लिए दोस्तो आप सबसे पहले मेरा चेनल जोहे वो subscribe कर लिजे right side corner पर बे लाइन का दबा कर जोहे वो मेरा चेनल subscribe कर लिजे तो दोस्तो आएए देशते है difference between MOA and AOA आज केला topic है AOA और MOA तो चलिए दोस्तो देखते है तो दोस्तो मैं आपको एक बात बता दू start करने से पहले कि कौपनी लोग में चंदली पूरे 100 मार्क का जो हमारा पेपर रहता है उसमें 16 मार्क यानकी 16 मार्क का जोहे वो difference आते है कि difference between MOA and AOA साइद ले लिजे तो एसे 16 मार्क के जोहे वो difference आपको exams में आते है तो आए चार्ट करते है MOA और AOA का difference तो पहला देखने चाहे तो fundamental document जोहे वो MOA यानि कि आप कहो तो पूरी कंपनी को MOA की तहद वो अपना एक bylaws के सकते है आप अपना एक जोहे वो framework के सकते है तो उसके तहद पूरी कंपनी को MOA में जो भी लिखा है उसकी तरह ही उसे वर्थ करना पड़ता है यानि कि वो charter document है वो fundamental document है आप के सकते है और अगर AOA की बात करें तो AOA जोहे वो subordinate document है और वो internal जोकी कंपनी में internal जो अगर्क होता है internal जो टास्क होता है वो केसे करना है उसकी जोहे वो information regarding AOA में होती है अगर मैं आपको बता दोस्तों यहाँ लिखा है subordinate document तो subordinate document क्यों लिखा है क्योंकि जो MOA है woman document है तो उसका subordinate जो है वो AOA है इसलिए लिखा है कि AOA यानिकी article जो है वो subordinate document है MOA का आए दोस्तों दूसरा तफावद्दीस्ट्यूमिल्स जो है वो देखते है MOA जो है memorandum जो है वो prevail over articles अपी मैंने बताया कि वो AOA है वो subordinate है और यह main है यानिकी prevail करता है articles को MOA और यहाँ तो यह ही होगा कि cannot prevail MOA तो जो AOA है वो prevail नहीं करेगा किसको MOA को prevail नहीं कर सकता आए तीसरा difference देखते है MOA cannot be amended रिस्ट्रोस्पेक्टिवली यानिकी दोस्तो मैं बता दू आपको जो MOA हम अगर amend करना चाहते तो पहले तो वो बहुत ही lengthy process है MOA MOA के compare में तो memorandum जो है दोस्तो वो amend कर सकते हैं पर रिस्ट्रोस्पेक्टिवली रिस्ट्रोस्पेक्टिव मींस कि अगर कोई पिछले task है पिछले work है तो उसमें जो इसमें था एसे ही हमें task complete कर लिया तो उस task में हम changes नहीं ला सकते उसमें हम rules change नहीं कर सकते पिछली कोई घर चुके तो उसमें आप कोई चीन्जिस नहीं कर सकते तो वही बात करते है ये वो एक आर्टिकल की तो आर्टिकल के अमेंडेट रिट्रोस्पेक्टिवली जो आर्टिकल है वो अमेंडे रिट्रोस्पेक्टिवली किया जा सकता है और next difference देखते है LLP ले लिजे चाहे कि कोई भी company unlimited share guarantee वाली company ले लिजे सभी company को जो हे वो must have its own memorandum सभी के पास जो हे वो अपना memorandum प्रिपेर करना होता है और यह वो एक ही बात करें तो दोस्तो public company limited by share may adopt table A in such a case it did not have its own आड़िका दोस्तो public company जो limited by share है वो table A प्रिपेर कर सकती है उसको AOA प्रिपेर करने की कोई आविश्यक्ता नहीं है यानि कि must नहीं है आप करना है तो कर सकते हो अगरना table A बना सकते हो AOA की जगा पे अगर हम six points में आये तोरी fifth point में तो MOA has six close और memorandum चो है memorandum में six close आती है अगर आपको बता तो मैं बता दू पेले वो दोस्तो six close दिखा दता हूँ क्या क्या है MOA में यानि कि memorandum में six close क्या क्या होती है तो दोस्तो memorandum में ये में लिखी है one two three four five six close लिखे पेली name close होती है उसमें नाम कमनिका और एक्सेक्टर लिखा होता situation close होती है उसमें रजिस्टर ओफिस कहां पर situated है वो object close close liability capital and subscription close जो है ये six होती है में और हम ये आर्टिकल में देखे तो act has not prescribed any content of the article तो इस तरह लिखा है कि memorandum में ये चो मैंने बताई ये six close होती है तो एसा article में कुछ provisions नहीं है कि इस तरह से कोई close होनी चाहिए पर जब येसा कि मैंने बताया कि memorandum ये six close तो होनी ही चाहिए अगर next point में आचाते alteration is a difficult and lengthy process with lots of approval दोस्तो memorandum अगर alter करना है आपको change करना है तो बहुत ही जो है वो difficult process है बहुत ही lengthy process है सारे के सारे members की approval लेनी होती है तो इसलिए जो है वो lengthy process और difficult process जो है और alteration of AOA relatively easy do not require much approvals तो जो article है तो वो relatively थोड़ा easy है उसमें ज्यादा approvals की जरुरत नहीं होती है और हम last point की बात करें any act done beyond memorandum is an ultra wise that is void अगर दोस्तों कोई भी director, कोई भी member, कोई भी employee अगर MOA के beyond work करता है तो वो ultra wise करता है यानि कि वो आप ratify नहीं कर सकते है वो आप ultra wise माना चाहता है वो सारक-सारक tasks किये गए हो जो भी काम किया गए हो वो void माना चाहेगा अगर हम article की बात करें तो any act done beyond articles can be ratified retrospectively by amending the articles अगर कोई हमने भूल करने है अगर AOA में तो वो दोस्तों हम article को अदमेने अभी बताया कि वो retrospective effect जो है retrospective sorry तो वो article में लागू नहीं होती है तो वो में ड्याम करकर जो है वो ratify कर सकते है तो अगर article के beyond जाकत इसमें लिखना रहे गया है कि जो task किया जाता है तो उसको जो है वो intra wise बोलते है यह memorandum में जब कोई beyond work करता है उससे ultra और aos beyond task करता है perform तो इससे intra wise करते है तो दोस्तो हम में first fast highlight कर देता हूँ की क्या क्या जो है वो main आपको रखना चाहिए दोस्तो तो में highlight कर देता हूँ तो first of what आप देखी थे जो है document वो chartered है तो में highlight कर देता हूँ अप दोस्तो चाहिए तो उसका screenshot भी ले सकते हैं दोस्तों screenshot लेकर save कर सकते है memorandum prevails तो में आप है पर prevails पर highlight कर देता हूँ can not prevail तो में cannot पर highlight कर देता धोस्तों की की आपको आसानी रहे में cannot amend तो यहां amend और cannot पर में highlight कर देता हूँ और यहां पर केन अमेंड तो अमेंड कर सकते हैं यहां पर मस्ट में में जो है वो हाइलाइट कर देता हूं दोस्तों आपको यह हो गए मस्क पर और यहां टेबल है लिखते आता हूं उस पर हाइलेट कर देते तो आज साइड आपको फार्स ख्याला आजाएगा और यहां पर six close है वो तो आपको पता ही मैंने जैसा बताया यहां पर यहां पर यहां पर यहां कोई close की clarification नहीं है दोस्तो तो यहां पर यह सी कोई provision नहीं है आर्टिकल अल्ट्रेशन डिफिकल्ट है तो यहां पर अल्ट्रेशन डिफिकल्ट में दोस्तो मैं आप ही के लिए हाइलाइट कर देता हूं सारी लैंग ताकि आप वो देपकर ही direct आपको जो है वो आपको आसानी से आप कर सकते है रिक्वायर म आपको आपको कर देता हूं तो यह हो गई और यहां पर ratify कर देते है तो दोस्तो यह लिजे तो अगर और स्पीड में एक साइट का MOA का बलतू का और बाद में AOA का ठीक है तो जो है Memorandum में वो चार्टर डोक्युमेंट है आर्टिकल को प्रिवेल करता है रेट्रोस्पेक्टिव हम उसको अमेंड नहीं कर सकते दोस्तो में Memorandum की पहले बात करता हूं फिर AOA की ठीक है तो Every Company is must Memorandum सारे के सारे को होने चाहिए फिर six close host में होते है MOA में अल्ट्रेशन डिफिकल्ट होता है MOA का और अगर इसको कोई बियोन चाहा कर कोई बोल करता है टाक्क तो उसे अल्ट्रा गायस बोलते है ठीक है अब AOA की बात करते है तो उसके सबोर्डिनोट डोक्युमेंट और इंट्रेल्नेट डोक्युमेंट कहा जाता है आर्टिकल्ट चोहे वो प्रिवेल नहीं करता है मेमोरेंडम को अमेंड कर सकते है उसको रिस्ट्रोस्पेक्टिवली अगर आपको यह वो यह नहीं बनाना तो आप टेबल यह काम चला सकते है दोस्तों और टेबल यह चलता है यहां पर रेशा कोई फिक्स स्पेसमें नहीं है आप केसे एटी फॉर्मेट में आप चोहे वो बना सकते है आपके अच्छे लगेवेसी यहां अल्टरेशन के बात है तो वो इजी है और रेट हीठाय आप कर सकते है तो दोस्तों आप यह स्क्रिंसोट पी ले सकते है आपका मेहां नहीं हाइलेट कर दिया है अब पीछे वहाँ पर चलते है तो ठीक है यह इसका आप स्क्रिंसोट ले सकते है यह सिक्स क्लोस है तो ठेंकियो दोस्तों देखने के लिए और लाइक कीजिए वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और मेरा चैनल जो में अपलोड करने वाला हूँ तो अगर आपने सब्सक्राइब की होगी मेरी चैनल तो आप